नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड की। आज के दिन 10 परसेंट का यहाँ पे आपको अपर सर्किट देखने को मिला है और जो सबसे बड़ी अपडेट आई थी कंपनी को लेकर वो कल ही आई थी। और यहाँ पे अगर आप देखोगे बीएसई इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पे तो कंपनी पहले क्या थी एएसएम लिस्ट के अंदर, अभी लेटेस्ट कंपनी एएसएम लिस्ट से बाहर आ गई और उसके बाद जो नया प्राइस बैंड है कंपनी के दिन लिए एक दिन के अंदर कंपनी में बीस परसेंट मूवमेंट हो सकता है। बीस परसेंट मतलब जो करंट प्राइस होगी लास्ट ट्रेडिंग सेशन की उससे दस परसेंट ऊपर जा सकता है और दस परसेंट नीचे जा सकता है। तो आज वही हुआ, एएसएम लिस्ट से जस्ट निकलने के बाद जो प्राइस बैंड है उसके अनुसार ही यहाँ पे शेयर चला और दस परसेंट यहाँ पे आपको अपर सर्किट देखने को मिला। तो ये लेटेस्ट अपडेट थी कंपनी की। इसके अलावा जो दो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो अगर आप देखोगे इसका chart happiest mind IT sector की कंपनी है और इसका चार्ट अगर यहाँ से आप देखो जुलाई के बाद से लेके इसमें ज़बरदस्त आपको गिरावट देखने को मिली थर्टी सिक्स परसेंट की। ऑलरेडी निफ्टी में लगभग अक्टूबर से आपको पता है थोड़ा गिरावट हो रही है, लेकिन इस स्टॉक के अंदर उससे पहले यहाँ पे कंटिन्यू गिरावट हो रही है। ऑलरेडी काफ़ी यहाँ पे ज़्यादा एक स्टॉक अभी करेक्ट हो चुका है। और अगर आप बात करोगे कंपनी की तो ऐसा कुछ भी नेगेटिव कंपनी को लेकर है नहीं। आप देख सकते हो पाँच साल की सेल्स ग्रोथ काफ़ी शानदार चार्ट आपको बता रहा है कि किस बेहतरीन तरीके से यहाँ पे कंपनी ने अपनी सेल्स है वो बढ़ाई है। उसके बाद नेक्स्ट अगर आप देखोगे प्रॉफिट प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी की पिछले पाँच साल की, ये मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक का डाटा है, तो शानदार यहाँ पे कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ। आर भी आप देख सकते हो कंपनी का अभी forty two point one eight पहुँच गया है, जो कि काफ़ी सही है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखोगे स्ट्रेंथ के अंदर, स्ट्रेंथ के अंदर company has a good R O track record, company deliver average profit, cash conversion, यहाँ पे सारे स्ट्रेंथ पॉइंट हैं। लिमिटेशन में कंपनी के लिए ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद प्रमोटर होल्डिंग 53.25 की कंसिस्टेंट, यहाँ पे कोई प्रमोटर्स ने अपना न कोई शेयर प्लेज किया है न कोई बेचा है। जो होल्डिंग प्रमोटर्स ने बनाई रखी है दिसंबर 2020 तक, 20 से अब तक वो यहाँ पे कंटिन्यू की है। उसके बाद अगर हम बात करें पिछले पाँच छः क्वार्टर के रिजल्ट, तो यहाँ पे पिछले तीन क्वार्टर में 35, 44, 45, उससे पहले 37, 42 और 34, यानी कि पिछले पाँच छः क्वार्टर में कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है वो कंटिन्यू बढ़ रहा है। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे एक ऐसी कंपनी जो निफ्टी में गिरावट के साथ और ज़्यादा करेक्ट हुई है, लगभग 35 परसेंट की इसमें टोटल गिरावट हुई, अभी भी 25 परसेंट की गिरावट के साथ ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अच्छा आर है, ओवरऑल कहूँ अच्छा फंडामेंटल है कंपनी के, प्रॉफिट कंटिन्यू बढ़ रहा है, सेल्स कंपनी की कंटिन्यू यहाँ पे बढ़ रही है, कोई खास आपको यहाँ पे गिरावट देखने को नहीं मिली है। और इसके अलावा प्रॉफिट भी यहाँ पे कंपनी का कंटिन्यू बढ़ रहा है, प्रमोटर की होल्डिंग में भी यहाँ कोई खास आपको डिक्रीज देखने को नहीं मिला है। तो ओवरऑल अच्छा स्टॉक है, IT sector का स्टॉक है, तो फ्यूचर भी ऑफकोर्स कंपनी का काफ़ी सही है। तो इस स्टॉक को आप देख सकते हो। Thank you, keep supporting.